दोस्तों फाइनली एनडीए की सरकार बन चुकी है। मोदी जी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले चुके हैं। धीरे धीरे सब कुछ नॉर्मल होता जा रहा है, सब कुछ शांत होता जा रहा है। लोग इलेक्शंस को भूलते जा रहे हैं, लेकिन एक चीज जो मुझसे भुलाई नहीं जा रही, जो मैं भूल भी नहीं पा रहा, वो है हमारे बाबा Yogi Adityanath का चेहरा। शपथ ग्रहण समारोह में आया हुआ लगभग हर एक इंसान खुश था, लगभग हर एक नेता खुश था, क्योंकि मोदी जी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले रहे थे। लेकिन उत्तर प्रदेश के नतीजों ने बाबा Yogi Adityanath का चेहरा उतार रखा था और उनका चेहरा उतर जाना बनता भी है, क्योंकि इन्होंने यूपी के लिए और खासकर राम मंदिर के लिए अपना सब कुछ झोंक रखा था, और वो भी अभी से नहीं बल्कि उन्नीस सौ बानवे के आंदोलन से। पूरे यूपी में चाहे जो भी हाल हो, चाहे जो भी नतीजे रहे हों, लेकिन अयोध्या का नतीजा देखकर हम सबका दिल सहम जाता है, क्योंकि इसके बाद आखिर हम बाबा जी से मथुरा और काशी मांगेंगे भी तो कैसे। हम यूपी वालों ने बाबा जी के साथ में जो किया है वो क्षमा योग्य तो नहीं है। क्यों और कैसे, अगर जानना है तो देखते रहिए ये Interview. यही विडंबना है, जो लोग राम का विरोध करते थे, जो लोग राम मंदिर का विरोध करते थे, उन लोगों को अयोध्या की जनता ने चुनकर संसद भेजा है। जो लोग राम भक्तों पर गोलियां चलवा चुके हैं, जो लोग राम मंदिर को काल्पनिक बता चुके हैं, जो लोग राम मंदिर के कभी भी साथ खड़े नहीं रहे, जो लोग राम मंदिर की जगह हमेशा मस्जिद चाहते थे, उन लोगों को अयोध्या की जनता ने चुनकर अपना नेता बनाकर संसद भेज दिया है। तो सोचो ऐसे में कोई भी नेता या फिर कोई भी हिंदू खुश कैसे हो सकता है। और यही दुख बाबा Yogi Adityanath के चेहरे पर छलक रहा था। बाकी आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक गुड बाय, नमस्कार, जय हिंद।